oxidation number और oxidation state of Fe in this complex compound. हमारे पास यहाँ पे एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है जिसमें सेंट्रल एटम Fe का हमें क्या निकालना है, oxidation number या फिर oxidationstate. ओके, तो क्या करेंगे हम सबसे पहले देखिए इस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को। जब भी आपको ऐसा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड मिले, ये हमारा कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, इसके बाहर, ठीक है, इसके बाहर भी हमारे क्या है, atoms हैं, तो इसको पहले हम आयंस में ब्रेक करेंगे। क्या करेंगे, आयंस में ब्रेक करेंगे। अगर इधर कोई एटम है, कोई मेटल है तो आप नहीं करेंगे, लेकिन अगर इस साइड कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर कोई भी है तो उसको आप आयंस में ब्रेक कर देंगे। कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे जो ब्रैकेट में है उसको अलग लिखेंगे और जो बाहर है उसको अलग लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, Fe then H two O six times है, होल हेक्सा हो गया, प्लस अब यहाँ पे कितने क्लोरीन के एटम है, थ्री है, तो ऐसे आप लिखेंगे थ्री सी एल, और वन क्लोरीन पे कितना चार्ज होता है, क्लोरीन पे चार्ज होता है माइनस का वन, तो इस पे लिख देंगे आप माइनस वन। क्लोरीन पे वन माइनस होगा, कितने क्लोरीन के एटम है, थ्री, तो इस टोटल पे कितना माइनस हो गया, थ्री माइनस हुआ। जितना चार्ज इस पे आएगा उसका अपोजिट चार्ज इस पे आएगा। यहाँ पे कितना है, थ्री क्लोरीन है, माइनस है तो थ्री माइनस होगा, तो इस पे चार्ज आ जाएगा प्लस का थ्री, ठीक है, इस पे प्लस थ्री चार्ज है। अब क्या करेंगे आप, इसमें Fe का oxidationstate निकालेंगे, तो जिसका भी आपको निकालना है उसको मान लेंगे एक्स, इसके लिए एक्स, इसका जो होगा वो लिख देंगे, देन ये लिखेंगे, फिर आपका आ जाएगा। चलिए पहले हमने Fe के लिए लिखा एक्स, एच टू ओ कितनी बार है, छः बार है, सिक्स टाइम्स। अब एच टू ओ पे कितना चार्ज होता है, एच टू ओ हमारा न्यूट्रल लिगेंड होता है, इस पर कोई भी चार्ज नहीं होता, ज़ीरो होता है, ठीक है, क्या होता है, ज़ीरो। तो यहाँ पे आप लिखेंगे ज़ीरो इक्वल्स टू, इसके बाद कोई नहीं है, इस पे क्या है, प्लस थ्री चार्ज है, किस पे है, कोऑर्डिनेशन स्फीयर पे, तो इसको आप इक्वल्स टू के इधर लिखेंगे, प्लस में है तो प्लस में लिखेंगे प्लस थ्री। क्या हो गया, एक्स सिक्स का जीरो से मल्टीप्लाई होगा, जीरो ही हो जाएगा, इक्वल्स टू प्लस थ्री, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, प्लस थ्री ही आएगा। तो ये जो हमारा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है इसमें जो Fe है उस पर चार्ज होगा प्लस थ्री, हमेशा साइन के साथ लिखेंगे, प्लस होगा तो प्लस एंड माइनस होगा तो माइनस।